नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे आज हम बात करेंगे कि सफ़ालता और गाम्या भी कैसे दाप्त करते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें अगर आपको कोई भी सवाल हो या कोई भी राय बता नहीं हो तो नीचे कमेंट करिए मैं आपको ये अभी बताना चाहूँगा कि आपके मदद के लिए हमने कई किताबे लॉंच करी है हमारे वेबसाइट का लिंक नीचे इस्क्रिप्शन में है तो लिंक पे क्लिक करिए और वासे आप किताबे खरीच सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं हमारे अच्छे टॉपिक पे शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ क्या आप अपने जिंदगी में काम्याब होना चाहते हो क्या आप अपने जिंदगी में सफल होना चाहते हो क्या आपका भी सपना है कुछ बनने का कुछ कर दिखाने का अगर है तो यह वीडियो आपके लिए है मैं कहता हूँ सपने देखो सपने देखना जरूरी है जिन्दगी में तरक्की करने के लिए सपने देखना जरूरी है पर सिर्फ सपने देखने से तरक्की नहीं होती उन सपनों को हकीकत में बदलने के लिए मेहनत करनी पड़ती है उन सपनों को सच करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है हम शुरूर जरूर करते हैं पर उसे पूरा नहीं कर पाते हैं जब भी थोड़ी अर्चने बढ़ जाती है जब भी कोई समस्या आ जाती है हम यह सोचने लगते हैं कि हम गलत रस्ते पर तो नहीं चल रहे मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि अर्चने और समस्या जिन्दगी के हर मोड पे आते हैं तो डरीय मत उन समस्याओं का सामना कीजिए उन समस्याओं का हल डूलिए और आगे बढ़ते रहिए आप लोगों में सु काफी लोग ऐसे होंगे जिन्दों ने कोशिश की होगी कई बार की होगी पर तकलीफ और मुसीबतों ने आपका रास्ता रोक लिया था इन मुसीबतों और तकलीफों के सामने गुटने टेक के हार मान के अपने अंदर की आग को अपने अंदर के जुनून को मिटने मत देना जिस जुनून से आपने काम शुरू किया था उसी जुनून से करते रही है आपकी मनजिल आपको जरूर मिलेगी मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि रास्ता आसान होगा रास्ता आसान होता तो हर कोई कर लेता पर मैं यह भी नहीं कह रहा हूँ कि आप नहीं कर सकते आप कर सकते हैं, आप जरूर कर सकते हैं, मुझे उसमें कोई शक नहीं है आखिर मैं बस यह एक बात कहना चाहता हूँ कि आपने अब तक जितने भी दुख सेहें, जितने भी तकलीफों का सामना किया है, जितनी भी मेहनत करी है समसाओं का हल डूंडा है, वो हर एक चीज, वो हर एक बात, वो हर एक इनसान, वो हर एक दिन, वो हर एक पल आपको यहां इस शन के लिए तयार करने के लिए था, ताकि आप वो इनसान बन सके, जो आप आज हो और जो अपने सारे सपने पूरे कर सकता है और काम्याब बन सकता है तो चलिए उठिए और तयार हो जाएए अपने सपने पूरे करने के लिए